नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बढ़िया होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे और क्लासेस का भरपूर आनंद ले रहे होंगे आप। शिक्षण विधियाँ चल रही है और शिक्षण विधियों में काफ़ी कुछ टॉपिक हो चुके हैं और बहुत कम टॉपिक शेष रहे हैं, वो भी अपन जल्द ही पूरे करेंगे अच्छे से। देखो, सिलेबस पूरा करवाना और सिलेबस पूरा होना, इसमें भी फ़र्क है। पूरा करवाने का मतलब एक फॉर्मेलिटीज़ करना और जैसे तैसे करके उसको पूरा करना, ऐसा नहीं कर रहे अपन। अपन बड़े आराम से पढ़ रहे हैं और एक एक पहलू को चेक करते हुए निकल रहे हैं आगे। हर एक बात के ऊपर अच्छे से समझते हुए निकल रहे हैं। हम रटने पर बिल्कुल बल नहीं दे रहे हैं, हमारा ध्यान पूरा चीज़ों को समझने के ऊपर है। तो यूँ समझिए कि हम मैं जो पढ़ा रहा हूँ, आपके दिमाग में एक प्रश्न ज़रूर उठ रहा होगा कि सर जो आप पढ़ा रहे हैं क्या ये पर्याप्त है या नहीं है, क्या हमें इससे एक्स्ट्रा भी पढ़ना पड़ेगा या इससे काम चल जाएगा। तो मैं आपको स्पष्ट बोल देता हूँ कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ यह एक यूँ कहिए कि आपकी अप्रोच डेवलप करेगा, आपका विषय के प्रति भय ख़त्म करेगा और आपको एक उस स्तर पर ले जाएगा कि आप कुछ और भी अगर नहीं भी पढ़ोगे ना तो भी आप गलती नहीं करोगे परीक्षा में, ये बात पक्की है। लेकिन आपको एक सजेशन दूंगा कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसको आप संक्षिप्त में जो पढ़ा रहा हूँ उसको नोट्स बनाते रहिए और साथ में कोई एक पुस्तक पास में रखिए, चाहे आप कोई गाइड रखो चाहे आप किताब रखो, उस किस किताब से आप उसको साथ में देखते रहो। इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। किताब के पीछे प्रश्न होंगे तो वो आप सॉल्व भी करोगे और किताब से कोई नई चीज़ मिलती है तो नोट्स में ऐड कर दो। और बाद में एक चीज़ ध्यान रखना, फिर ना आपको नोट्स देखने हैं, सॉरी किताब देखनी है, ना आपको वीडियो देखना है, आपको फिर नोट्स ही देखने हैं। एक बार वीडियो देख के नोट्स बना लो, एक बार या दो बार, जितना भी आपको लगे कि वीडियो और देखना चाहिए तो देख लेना भली, फिर नोट्स के ऊपर डिपेंड हो जाओ और वो नोट्स आपको डेफिनेटली फेल नहीं होने देंगे, बढ़िया से बढ़िया नंबर दिलवाएंगे आपको। तो मेरा कहने का मतलब है कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ यही आएगा, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन इसको समझने के बाद आप गलती नहीं करोगे, ये मेरा आपसे वादा है। तो एक वीडियो और साथ में आप एक पुस्तक का कोई भी आप सपोर्ट ले सकते हैं जो आपको और अच्छा करेगी, आपको और बेहतर करेगी, क्योंकि बेहतर की गुंजाइश हमेशा बनी रहती है। मैं कितना भी बढ़िया कर लूँ और कोई नई किताब पढ़ूंगा मुझे और नया सीखने को मिलेगा, तो बेहतर की गुंजाइश हमेशा रहती है। आप जो है हमेशा अपने आप को बेहतर करते रहो। वीडियो कर लिया तो फिर और किताब देख लो, टाइम मिलता है तो और कोई किताब देख लो, लेकिन मेरा कहने का मतलब है कि इतना न्यूनतम आपको करना ही है। मैं आपकी केवल समझ विकसित कर रहा हूँ ताकि समझ की बेस पे आप गलती डेफिनेटली नहीं करोगे। बस मेरा सा, इतना सा ही प्रयास है, इससे ज़्यादा मेरा कोई इसमें वो नहीं है।
तो आप बिल्कुल रिलायबल रह सकते हो, अच्छे से पढ़ सकते हो। एक आपके मस्तिष्क में ये भी प्रश्न आ रहा होगा कि सर कोई फैक्ट अगर मिस हो रहा हो मेरे से, मैंने कुछ इधर उधर बता दिया हो, तो अगर कोई फैक्ट मैंने इधर उधर बताया है तो उस फैक्ट को मैं खुद ही संशोधित करवा दूंगा। आप स्वयं अपने स्तर पर संशोधित मत करना, क्योंकि आपने किसी और को सुना है, किसी और को पढ़ा है और वहाँ से सुन के आप अगर मेरे फैक्ट को गलत कर रहे हो तो आप गलती करने जा रहे हो, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वही सही है। यहाँ पे इस बात को ध्यान रखना, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ बहुत ही बहुत ही पुष्टि के साथ, बहुत ही तथ्यात्मक एक्यूरेसी के साथ यहाँ पे आपके सामने आता हूँ, बहुत ही तैयारी के साथ आता हूँ। तो आप अपने स्तर पर गलती मत निकालना मेरी, ये गलत हो जाएगा आपके साथ। कोई गलती रह जाती है तो मैं स्वयं ही उसका समाधान करूँगा, आप मत करना। आज टॉपिक पढ़ रहे हैं एल टू सामाजिक के अंदर आता है एक समालोचनात्मक, यूँ कहिए कि समालोचना विकास, Critical Thinking. तो समालोचनात्मक विकास जो है उसके ऊपर आज अपन बात करेंगे और बहुत ही बढ़िया टॉपिक है यहाँ पे, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और यूँ कहिए कि अगर आप इसको पूरी रुचि दिलचस्पी के साथ पढ़ते हो तो मज़ा भी आएगा और प्रश्न भी सही हो जाएगा। समालोचनात्मक चिंतन का विकास, ये है हमारा आज का टॉपिक, विकास। इंग्लिश में कहें तो Critical Thinking. Critical Thinking. अब देखिए critical thinking, development of critical thinking, बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है। थोड़ा हिंदी में देखते हैं तो थोड़ा सा अटपटा सा लगता है, लेकिन जब इंग्लिश में देखते हैं Critical Thinking. देखिए मैं टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अपन हर बार की तरह इस बार भी इसका भी एक ब्लूप्रिंट बनाएंगे कि इस टॉपिक में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले पढ़ेंगे चिंतन के बारे में कि चिंतन क्या है। देखिए मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा, एक सलाह दूंगा। मैंने आपको हर बार मैं बताता हूँ कि मैं केवल पढ़ाता नहीं हूँ बल्कि आपको पढ़ने के लिए प्रेरित भी करता हूँ और आपको ये भी बताता हूँ कि पढ़ना कैसे है आपको। मैं आपको दस टॉपिक पढ़ाऊँगा, पंद्रह टॉपिक पढ़ाऊँगा, ज़िंदगी इनसे नहीं गुजरेगी। आपको आगे जितने भी बड़े एग्ज़ाम देने होंगे आपको कई टॉपिक पढ़ने पड़ेंगे, आपको कई सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, आपको बहुत कुछ पढ़ना पड़ेगा। तो मैं अगर आपको एक अप्रोच दे दूंगा कि पढ़ना कैसे है, तो फिर क्या होगा कि उस अप्रोच का उपयोग करके आप अन्य सब्जेक्ट भी अच्छे से कर सकते हो, किसी पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा आपको। मैं आपको एक प्रकार से आत्मनिर्भर बनाना चाह रहा हूँ पढ़ाई में, तो मेरा हमेशा से ये प्रयास रहेगा कि सब्जेक्ट आपको इस विषय की, सॉरी, विषय वस्तु की समझ देने के साथ साथ में मैं आपको ये भी समझाऊं कि पढ़ना कैसे, आपको किसी भी चैप्टर को कंप्लीट तैयार कैसे करना है। मेरे को बच्चे बहुत सारे पूछते हैं कि सर टॉपिक पूरा तैयार कैसे करें, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, परीक्षाओं में कन्फ्यूज़न हो जाता है, गलतियां हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा सिर्फ इसलिए होता है कि हम चैप्टर को कंप्लीट तैयार नहीं करते। तो मेरा यही प्रयास है कि आप मेरे जितने भी पीछे के लेक्चर देखोगे तो आपको उसमें एक समग्रता नज़र आएगी, आपको लगेगा कि इस टॉपिक में पीछे छूटा कुछ नहीं, कोई फैक्ट फिगर अलग बात है, बाकी कोई पक्ष ऐसा नहीं रहा जो हमने नहीं छुआ हो। तो मैं आपको वो अप्रोच दे रहा हूँ, तो कृपया करके आप इस अप्रोच को फॉलो कीजिए। आप इस अप्रोच को गणित में फॉलो कीजिए, विज्ञान में फॉलो कीजिए, इतिहास में, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति विज्ञान, जो जो विषय आप पढ़ते हो सब जगह फॉलो कीजिए आप। इससे क्या होगा, आप निखर जाओगे, आपके सब्जेक्ट बेहतरीन हो जाएगा, मज़ा आएगा आपको कि आप अब कुछ कर रहे हैं। और आप देखना, जब आप ये विधि फॉलो करोगे तो आपको बहुत दिक्कतें भी आएगी स्टार्टिंग में, लेकिन आपको मज़ा बहुत आएगा। आप अपने आप को दो या तीन महीने बाद बदला हुआ पाओगे कि मैं कैसे पढ़ता था और अब मैं कैसे पढ़ रहा हूँ। तो इन चीज़ों को आप भरपूर उपयोग लेना, विषय की समझ के साथ साथ में ये तरीके भी समझना मेरे, ठीक है। समालोचनात्मक चिंतन का विकास क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले ब्लूप्रिंट बनाएंगे, उसमें हम पढ़ेंगे चिंतन के बारे में कि चिंतन एक्चुअल है क्या, थिंकिंग क्या है। थिंकिंग, विवेकानंद जी का एक कोट आपको याद हो तो उन्होंने कहा था कि खाओ कम पचाओ ज़्यादा, कम रोटी खाओ और पचाओ ज़्यादा उसको, ताकि वो ज़्यादा फायदा देगी। और बोलो कम सुनो ज़्यादा, कम बोलिए आप और लोगों को सुनिए ज़्यादा से ज़्यादा। इससे क्या होगा, आपका शब्द भारी हो जाएंगे और ज़्यादा सुनने से बहुत सारी बातों की हमें जानकारी मिलेगी, लोगों के बारे में पता चलेगा, लोगों की सोच के बारे में पता चलेगा और टॉपिक्स के बारे में बहुत सारे व्यूज़ पता चलेंगे। आप खुद बोलते जाओगे तो आप सीखेंगे कुछ नहीं, आप अपने आप को ही एक्सपोज कर रहे हो, दुनिया से आप कुछ सीख नहीं पा रहे हो। इसलिए बोलिए कम और सुनिए ज़्यादा। और विवेकानंद जी ने कहा था कि पढ़ थोड़ा कम लीजिए लेकिन चिंतन ज़्यादा कीजिए, उसके ऊपर मनन ज़्यादा कीजिए। एक पैराग्राफ पढ़ लिया, उसके बाद में उसके ऊपर पाँच सात मिनट सोचिए, उसके ऊपर चिंतन कीजिए, थिंक कीजिए। इससे क्या होगा कि उसका आप इतना सार निष्कर्ष निकालोगे कि वो टॉपिक ज़िंदगी में भी आप भूल नहीं सकते। तो विवेकानंद जी का कोट मुझे बड़ा अच्छा लगता है और मैं उस कोट को हमेशा फॉलो करने का प्रयास करता हूँ। कम खाओ, ज़्यादा चबाओ, ज़्यादा पचाओ, कम बोलो, ज़्यादा सुनो और कम पढ़ो और उसके ऊपर चिंतन ज़्यादा करो। कम पढ़ो का ये मतलब नहीं है कि आप पहले एक घंटा पढ़ते थे, अब आप विवेकानंद जी ने कहा है तो आप पंद्रह मिनट ही पढ़ोगे, ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा अगर आप पाँच छः घंटे पढ़ लेते हो तो उसके ऊपर पाँच सात घंटे सोचिए भी, जितना पढ़ते हैं उतना उतना सोचिए भी वापस। इससे क्या होगा कि आपके अंदर बहुत सारे थॉट्स डेवलप होंगे, विचार विकसित होंगे, आप हर चीज़ के हर पक्ष को चेक करोगे, आप ऐसा सोचोगे जैसा पहले कभी नहीं सोचते थे। तो चिंतन क्या है एक प्रकार से उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो चिंतन जब पढ़ेंगे, चिंतन पढ़ने के बाद पढ़ेंगे कि ये समालोचनात्मक चिंतन क्या है, उसके बारे में बाद में देखेंगे। पहले देखेंगे कि चिंतन क्या है। तो चिंतन क्या है, इसमें हम क्या देखेंगे, एक तो इसका अर्थ देखेंगे कि चिंतन होता क्या है, दूसरा देखेंगे कि एक चिंतन के अंदर क्या-क्या स्टेजेस होते हैं, स्टेप क्या-क्या है, कौन-कौन से चरण होते हैं, कैसे चिंतन को आगे बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा दूसरा देखेंगे चिंतन के प्रकार, बेसिक प्रकार देखेंगे। बहुत सारे चिंतन के प्रकार हैं, मूर्त चिंतन, कोई अमूर्त चिंतन, है ना, विवेचित चिंतन, आत्मचिंतन, हजारों कई प्रकार के चिंतन हैं। और इन सारे प्रकार में से एक प्रकार आता है समालोचनात्मक चिंतन। समालोचनात्मक चिंतन। अब देखिए समालोचना आलोचनात्मक चिंतन जो है, Critical Thinking जो है, ये टाइप ऑफ ए थिंकिंग, मतलब चिंतन का एक प्रकार है। अपन इस प्रकार में ही एक आगे इसको ले जाएंगे। तो पहले चिंतन के बारे में पढ़ेंगे कि चिंतन क्या है, दूसरा पढ़ेंगे कि समालोचनात्मक चिंतन क्या है, और समालोचना आलोचनात्मक चिंतन जो है इसके अंदर हम क्या-क्या पॉइंट देखेंगे। सबसे पहले इसकी परिभाषा देखेंगे। जिस तरह से चिंतन की परिभाषा देखी थी उसी तरह से इसकी परिभाषा भी देखेंगे कि समालोचनात्मक चिंतन किसे कहते हैं। उसके बाद देखेंगे कि समालोचनात्मक चिंतन जो है, इस चिंतन को यूं कहिए कि आ, करने के लिए, इस चिंतन की सहायता के लिए कौन-कौन सी विधियां प्रयोग में लाई जा सकती है। इसके अलावा इसके सहायक कारक कौन-कौन से होते हैं। जो सहायक कार्य का मतलब यह कि यूं कहिए कि समालोचनात्मक चिंतन को कौन प्रभावित करता है, यूं कह सकते हैं। सहायक कारक, सहायक कारक कौन-कौन से होते हैं जो समालोचनात्मक चिंतन को एक प्रकार से प्रभावित करते हैं, जिसमें आपने पढ़ा होगा रुचि वगैरह, कि व्यक्ति की रुचि है, उसकी प्रेरणा है, ये सारे के सारे सहायक कार्य होते हैं। ये देख लेंगे इसका, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे कि इसके महत्व क्या है। महत्व, उद्देश्य, लाभ हम साथ में ले लेते हैं, हर बार की तरह इसमें भी ले लेंगे, साथ में ले लेंगे। और एक पॉइंट हम और देख सकते हैं यहाँ पे कि कि इसका इसको बढ़ावा कैसे दिया जाए, यूँ कहिए कि विकास कैसे किया जाए, इसका विकास कैसे किया जाए समालोचनात्मक चिंतन का। तो अब देखो इसमें दो पॉइंट आ गए हैं कि चिंतन क्या है और उसके फिर चिंतन के तीन पॉइंट लेंगे, फिर लेंगे समालोचनात्मक चिंतन क्या होता है और इसके ये पाँच बिंदु ले लेंगे और शेष कुछ रह गया है तो विविध करके हम उसमें ऐड कर देंगे, कुछ रहता है तो, नहीं रहता तो ये पॉइंट खाली जाने वाला है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि चिंतन, समालोचनात्मक चिंतन और लास्ट में कुछ शेष रहा तो विविध करके हम उसको ले लेंगे। ये टॉपिक आज हम अभी पढ़ने जा रहे हैं, यहाँ पे शुरू करने जा रहे हैं। तो इस टॉपिक को आप हेडिंग दे दो अपने उसमें बुकलेट के अंदर, ये L two S S T का टॉपिक है और हेडिंग दे दीजिए। और उसके बाद हम अब एक एक बिंदु को समझने जा रहे हैं, लिखने जा रहे हैं। इसका एक स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं, ठीक है। अब अपन आते हैं चिंतन के ऊपर। सबसे पहला पॉइंट लेंगे कि चिंतन है क्या। नई स्लाइड पे आता हूँ। चिंतन, चिंतन इंग्लिश में क्या कहेंगे? थिंकिंग। थिंकिंग। देखो नाम से आधा टॉपिक तो तय हो जाता है कि थिंकिंग होता क्या है, चिंतन होता क्या है। देखो जब भी हम कोई विषय पढ़ते हैं तो वो विषय अपने को बहुत कुछ बता देता है उस विषय के बारे में। चिंता नहीं करनी है, चिंतन करना है। चिंता और चिंतन में बड़ा फर्क है। चिंता क्या होती है? एनएक्जाइटी, टेंशन में आ जाते हैं जिसका कोई हल निकल ही नहीं रहा है। चिंता क्या होती है? जब हल नहीं निकल रहा हो। जैसे मान लो मैं एक एग्जाम्पल देता हूं, आपके समक्ष कोई समस्या खड़ी हो गई, कोई समस्या आ गई आपके समक्ष, आर्थिक समस्या आ गई या शारीरिक समस्या आ गई, पारिवारिक समस्या आ गई या सामाजिक समस्या आ गई या कोई पॉलिटिकल प्रॉब्लम आ गई, इकोनॉमिक प्रॉब्लम आ गई, कोई भी समस्या, व्यक्ति समस्याओं से गुजरता है हमेशा और समस्याएं कभी समाप्त नहीं होती है। We have to be strong. समस्याएं कभी समाप्त नहीं होगी, हमें मजबूत बनना पड़ता है। समस्या समाप्त नहीं होती। अब आपके समक्ष जैसी कोई समस्या आई, अब जैसी समस्या आएगी तो उसके बाद क्या होगा? अब आपके मस्तिष्क में सबसे पहले उसके विभिन्न संभावनाएं तलाशी जाएगी कि इसका समाधान कैसे किया जाए। अब विभिन्न सारी संभावनाएं तलाशी जाएगी, संभावनाएं, संभावनाएं तलाशी जाएगी, संभावनाओं की तलाश स्टार्ट होगी। संभावनाओं की तलाश का मतलब समाधान के प्रयास शुरू होंगे, समाधान के प्रयास शुरू होंगे। अब देखिए क्या हुआ आगे, समस्या आ गई और समस्या आने के बाद में आपके मस्तिष्क में समाधान के प्रयास शुरू हो जाते हैं, विभिन्न संभावनाएं तलाशी जाती है कि समस्या का समाधान कैसे किया जाए। इसी क्रम में जैसे ये क्रम शुरू होगा, संभावनाओं के प्रयास शुरू होंगे, बहुत सारे विकल्प निकल कर सामने आएंगे, बहुत तेरे विकल्प निकल कर सामने आएंगे।
बहुत तेरे विकल्प निकल कर सामने आएँगे, अनेक विकल्प आएँगे, विकल्पों की विभिन्नता अपने सामने रहेगी कि ये विकल्प अपनाएँ या वे विकल्प अपनाएँ, कौन सा विकल्प अपनाया जाए। संभावना ये भी बनती है कि कई बार विकल्पहीनता उत्पन्न हो जाती है। विकल्पहीनता का क्या मतलब है? विकल्पहीनता का मतलब ये कि कोई उपाय सूझ ही नहीं रहा है, करे क्या व्यक्ति। अब ये स्थिति भी हो सकती है, ये स्थिति भी हो सकती है। अब देखो, अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि व्यक्ति कैसे काम कर रहा है। अगर बहुत ही एक्टिव तरीके से काम कर रहा है, पॉजिटिव वे से काम कर रहा है, तो कई विकल्प मिल जाएँगे। लेकिन अगर बहुत नेगेटिव अप्रोच रख ली उसने और विकल्पहीनता उत्पन्न होगी, अब उसके पास कोई विकल्प नहीं रहा कि इस समस्या का समाधान कैसे किया जाए। अब देखिए आगे दो रास्ते हैं। अगर विकल्पहीनता की स्थिति में व्यक्ति चिंता में पड़ जाएगा, टेंशन में आ जाएगा, कोई राह मिल ही नहीं रही आगे उसको। अब ये चिंता जो है ये चिता समान है, चिता मतलब मृत्यु समान है। कई व्यक्ति सुसाइड तक कर लेते हैं। समस्या की गंभीरता कैसी है उसके ऊपर तय होता है। और विकल्पहीनता की स्थिति में व्यक्ति चिंतित हो जाता है, स्ट्रेस में चला जाता है, डिप्रेशन में चला जाता है, किसी को कह भी नहीं पा रहा है कि मेरी ये समस्या है, उसका समाधान मैं कैसे करूं। तो इस प्रकार से कोई समस्या आती है और व्यक्ति, एक व्यक्ति इस राह में आ सकता है और दूसरा इस तरफ से जा सकता है। बहुत सारे विकल्प आएँगे और बहुत सारे विकल्प के बाद में यूँ कहिए कि वो उन विकल्पों के ऊपर चिंतन करेगा कि मुझे कौन सा विकल्प अपनाना चाहिए या सारे विकल्प अपनाने चाहिए, और चिंतन के बाद डेफिनेटली कोई न कोई समाधान ज़रूर निकलेगा। अब देखिए ये हमारी चीज़ हो गई यहाँ पे पूरी। अब मैं वापस आपको इस चिंतन के बारे में ले आता हूँ। <clears throat> जब भी कोई व्यक्ति के समक्ष समस्या आती है तो व्यक्ति संभावनाएँ तलाश करता है, समाधान के प्रयास करता है। और समाधान के प्रयास के इस क्रम में कुछ ऐसे व्यक्ति होंगे जिनके पास कोई विकल्पहीन हो जाएँगे, जिनके पास उस समाधान का निकल ही नहीं रहा है। कुछ ऐसे होंगे जो बहुत ही पॉजिटिव अप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे, वो बहुत सारे अल्टरनेटिव निकाल लेंगे। क्योंकि आपने नोट किया होगा, एक व्यक्ति सुसाइड करता है, उस सुसाइड के जो कारण थे वैसे ही कारणों से हजारों व्यक्ति और भी गुजरते हैं और उन कारणों का खात्मा करके व्यक्ति आगे बढ़ जाते हैं। तो जिस कारण से किसी व्यक्ति ने सुसाइड करी थी उसी कारण को कई व्यक्तियों ने पराजित भी किया और उसके कई रास्ते निकाल दिए। व्यक्ति व्यक्ति पे डिपेंड करता है कि वो आखिर क्या करता है, चिंतन करता है कि चिंता करता है। तो होगा क्या यहाँ पे, तो संभावनाओं की तलाश के प्रयास में एक होगा ये कि व्यक्ति के पास दो रास्ते हो जाएँगे, कुछ विकल्पहीनता की स्थिति में चले आएँगे, कुछों के पास में बहुत तेरे विकल्प, अनेक विकल्प मिलेंगे और अनेक विकल्प मिलने के बाद वो थिंकिंग करेगा, एक प्रकार से उसके ऊपर चिंतन करेगा और लास्ट में कोई एक विकल्प या बहुत सारे विकल्प अपनाकर उस समस्या का क्या करेगा, समाधान करेगा। और एक व्यक्ति व्यक्ति ऐसा होगा जो विकल्पहीनता की स्थिति में चिंता में पड़ जाएगा और चिंता लास्ट में उसको एक प्रकार से लो डूबेगी, व्यक्ति हार जाएगा यहाँ पे। तो चिंतन क्या होता है, तो हम ये कह सकते हैं कि समस्या और समाधान समस्या और समाधान के मध्यस्थ का जो भाग है, दरअसल यही चिंतन है। ये भी चिंतन है, ये भी चिंतन है और समाधान भी चिंतन है। तब हम यहाँ पे एक लाइन में कह सकते हैं, देखो इस बात को पढ़ के हम किस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं, तो हम कह सकते हैं कि समस्या समाधान चिंतन एक समस्या व समाधान के मध्यस्थ के रूप में काम करता है, मध्यस्थ के रूप में रूप में एक हो गया ये पॉइंट। समझ गए होंगे आप इस पॉइंट को। ध्यान रखना है, चिंतन की विशेषताएं परीक्षा में आ सकती है, निम्नलिखित में से कौन सी चिंतन की विशेषताएं हैं। तो आप इसको समझकर आप आराम से समझ गए होंगे कि चिंतन क्या है, कि समस्या और समाधान के मध्य का एक पूरा का पूरा जो थॉट प्रोसेस है, हमारा सोचने की जो प्रक्रिया है पूरी, वो क्या कहलाती है, चिंतन कहलाती है। तो एक तो फायदा ये है इसका, चिंतन की एक मुख्य बात ये हो गई। अब देखिए दूसरी बात अपन क्या निकल कर सामने आ रही है। देखो ये सारी चीज़ें जो है, ये संभावनाएँ तलाश करना हो, चाहे बहुत सारे विकल्पों के बीच में एक विकल्प छांटना हो, ये सारे कार्य जो है ये शारीरिक रूप से नहीं होते हैं, ये पूरे मेंटल लेवल पे होते हैं। आदमी स्ट्रेस में जाता है या चिंता में जाता है, विकल्पहीनता की स्थिति जब होती है तो फिजिकल क्रियाएं नहीं होती, पत्थर नहीं उठाना पड़ता या कहीं दौड़ना भागना नहीं पड़ता। यहाँ पे क्या होता है, व्यक्ति दिमाग से ही युक्तियाँ निकालता है, विश्लेषण भी दिमाग से ही करेगा, तर्क भी दिमाग से ही करेगा, ये सारी मानसिक क्रियाएं होती है। तो चिंतन फिजिकल क्रिया नहीं है, खेलना फिजिकल क्रिया है, दौड़ना फिजिकल क्रिया है, भागना फिजिकल क्रिया है, लड़ना फिजिकल क्रिया है, और सोचना क्या होता है, मानसिक क्रिया। तो हम दूसरी, दूसरा पॉइंट क्या लेंगे यहाँ पे कि चिंतन एक कैसी क्रिया है, मानसिक क्रिया है। कैसी क्रिया है, मानसिक क्रिया है। और मानसिक क्रिया कभी भी प्रकट नहीं होती, अदृश्य होती है। तो हम इसको ये भी कहेंगे यहाँ पे, यह अप्रकट होती है। कैसी होती है, अप्रकट होती है। तीसरा पॉइंट क्या निकल कर सामने आ रहा है, तो दो पॉइंट आ गए कि चिंतन जो है वो हमेशा क्या होता है, मानसिक क्रिया होती है और अप्रकट होती है। इसके अलावा देखिए <clears throat> चिंतन के दौरान कई विकल्प मौजूद होते हैं, एक विकल्प नहीं होता, कई विकल्प होते हैं। और चिंता के दौरान कोई विकल्प नहीं होता। चिंता में विकल्पहीनता होती है, लेकिन चिंतन में हमारे पास कई विकल्प होते हैं। तो ये पॉइंट हो गया यहाँ पे। अब आप यहाँ पे समझ सकते हो कि हमने अभी तक क्या क्या देखा है। हमने ये देखा है यहाँ पे कि चिंतन क्या होता है, तब हम कह सकते हैं कि समस्या और समाधान के बीच की पूरी थॉट प्रोसेस जो है वो हमारे क्या है, ये है हमारा चिंतन। तो ये एक कैसी क्रिया हो जाएगी, मानसिक क्रिया। यह एक प्रकार का अप्रकट व्यवहार है, यह एक प्रकार की मध्यस्थ क्रिया है जैसे आप कह सकते हो, और ये अनेक विकल्प प्रदान करता है। और सबसे खास बात क्या है, सबसे खास बात यह है कि चिंतन अगर सजीव जगत की बात करते हैं तो चिंतन सिर्फ मानव ही कर सकता है, क्योंकि जितना रिच मस्तिष्क मानव को दिया है इतना रिच मस्तिष्क और किसी भी जीव सजीव जगत में नहीं होता। तो हम इसको कह सकते हैं कि विशिष्ट मानवीय गुण है, विशिष्ट मानवीय क्षमता है, विशिष्ट मानवीय क्षमता। समझते जाइए आप। हालाँकि मैं टॉपिक चिंतन आपको नहीं पढ़ा रहा हूँ, आप ये मत समझना मैं चिंतन पढ़ा रहा हूँ जो साइकोलॉजी में चलता है। मैं यहाँ पे समालोचनात्मक चिंतन के ऊपर आना चाह रहा हूँ, तो उससे पहले मैं आपको चिंतन का एक हल्का सा ब्रीफ प्रीव्यू बता रहा हूँ, ताकि आपको चिंतन के प्रति एक जो एक आइडिया है वो डेवलप हो जाए आपके लिए, इसलिए ये मैं प्रयास कर रहा हूँ। बाकी मैं चिंतन नहीं पढ़ा रहा हूँ। चिंतन के ऊपर मैं पढ़ाना शुरू कर दूँ तो तीन से चार क्लासें लग जाती है। मैं पूरा चिंतन नहीं पढ़ा रहा हूँ, आपको एक बेसिक बेसिक बता रहा हूँ चिंतन का, ताकि इसको समझने के बाद हम आराम से समझ सकते हैं किसको, हम आराम से समालोचनात्मक चिंतन को समझ सकते हैं। ठीक है, तो अब देखिए चिंतन क्या है, तो अब आप इसकी परिभाषा लिख सकते हैं आराम से कि किसी भी समस्या पर, देखो अभी नहीं लिखना, पहले इसको सोचना समझना है कि किसी भी समस्या पर, किसी भी समस्या के समाधान के लिए या किसी भी समस्या के समाधान हेतु मनुष्य या विद्यार्थी लिख लो, चाहे आप कुछ भी नागरिक लिख लो, कि मन मस्तिष्क में या मानसिक क्रियाओं में विभिन्न प्रकार के संभावनाओं की तलाश होती है, बहुत सारे विकल्प निकलते हैं और उसके बाद जो समाधान निकलता है, तो इस पूरी प्रक्रिया को हम चिंतन कहते हैं। तो समस्या समाधान के, समस्या समाधान के कई विकल्प जो है उनमें से कोई एक विकल्प जब बाहर निकल कर आएगा तो ये पूरी प्रक्रिया क्या कहलाती है, चिंतन कहलाती है, सोच कहलाती है। आ, सोच यूँ कहिए कि थिंकिंग कहलाता है। तो बहुत ही सामान्य चीज़ है कि समस्याओं के समाधान के लिए एक व्यक्ति जो है जो सोचता है और सोचकर जिन विकल्पों को तलाश करता है और जिन विकल्पों के सहारे वो समाधान करता है, तो व्यक्ति की इस पूरी प्रक्रिया को हम चिंतन कहते हैं। तो समस्या समस्या समाधान के लिए एक व्यक्ति जो समाधान करता है, समस्या के समाधान के लिए जो एक व्यक्ति प्रयास करता है, उन्हीं प्रयासों को, उसी सोच को, उन्हीं संभावनाओं की तलाश को, उन्हीं विकल्पों को चिंतन कहते हैं। बस इतनी सी सामान्य सी परिभाषा है। आप अपने हिसाब से भी इसको सेट कर सकते हो। तो परिभाषा आप ये लिख लेना कि एक व्यक्ति के द्वारा समस्या के समाधान के लिए जो प्रयास किए जाते हैं, जो सोच आधारित प्रयास किए जाते हैं, उनको चिंतन कहते हैं। और एक चिंतन की निम्नलिखित विशेषताएँ होती है। फिर आप विशेषताएँ लिख लोगे कि समस्या और समाधान के मध्यस्थ रूप होता है, ये एक प्रकार की मानसिक क्रिया होती है, ये एक प्रकार की अप्रकट होती है, इसमें कई विकल्प मौजूद होते हैं और ये मानव की विशिष्ट क्षमता को दर्शाता है। तो ये चिंतन हो गया। हम कहाँ पे थे?
चिंतन का अर्थ हो गया और अर्थ के अंदर ये सारी चीज़ें मैंने कर ली। अब आता हूँ मैं चिंतन के चरण क्या हो सकते हैं, कि कौन-कौन से चरण होते हैं कि एक चिंतन को संपादित करते हैं। वापस आ रहा हूँ चिंतन के चरण। उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से कि चिंतन के चरण क्या है। देखो चरण का क्या मतलब है। चरण का मतलब ये होता है कि अपन वापस उदाहरण पे आते हैं कि हमारे पास समस्या आई थी और हमने लास्ट में इसका क्या किया है, समाधान। समस्या आई और हमने इसका समाधान कर लिया। और समस्या और ये जो समाधान किया है, इस पूरी प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, चिंतन कहते हैं। पूरी प्रक्रिया क्या कहलाती है, चिंतन कहलाती है। ठीक है, चिंतन कहलाती है। अब देखिए इस समस्या का हमने समाधान कर लिया, कैसे किया है, हमने किया थिंकिंग के बेस पे, चिंतन के बेस पे। अब बात ये आती है कि इस समस्या और समाधान के बीच में जो स्टेप, ये जो हमने एरो दिया है, ये पूरे के पूरे चरण है कि किन चरणों से गुजरे हैं हम तब जाके समाधान निकला है। किन चरणों से गुजरे हैं तब जाके समाधान निकला। मोटे तौर पे मैंने थोड़ा देर पहले बताया था कि समस्या आएगी, उसके बाद में हम विभिन्न सारे संभावनाओं को तलाशेंगे, विकल्प तलाशेंगे, बहुत सारे विकल्प मिलेंगे, कुछ विकल्प चुनेंगे और उसके बाद उसका समाधान निकलेगा। तो अब एग्जैक्ट चरण कौन-कौन से हो सकते हैं, तो चिंतन के दौरान थॉट प्रोसेस क्या-क्या रहती है, कौन-कौन से चरण हो सकते हैं, उसके ऊपर बात करते हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट क्या आएगा, सबसे पहले आएगी कोई न कोई समस्या। ये बात मैं पहले ही बता चुका हूँ, पुनः बता रहा हूँ। सबसे पहले क्या आएगी, कोई न कोई समस्या आएगी। जब कोई प्रॉब्लम आएगी तभी हमारे मस्तिष्क में घंटी बजेगी कि अब इस समस्या का समाधान करना है। तो सबसे पहले कोई न कोई समस्या आएगी, तो समस्या को क्या करना है, पहचान कर लो कि समस्या आ गई है। और समस्या की पहचान होने के बाद में अब जो दूसरा पॉइंट होगा, अब समस्या आने के बाद में हमारे दिमाग में चलेगा कि अब इस समस्या का समाधान कैसे करना है और समस्या का समाधान कैसे करना है, कैसे समाधान करना है इसका, कैसे करना है समाधान इसका। अब जब कैसे करना है समाधान, तब दिमाग में क्या उत्पन्न होने शुरू होंगे, विचार उत्पन्न होने शुरू होंगे। विचारों उत्पादन होगा, विचार उत्पन्न होने प्रारंभ हो जाएँगे, अनेकों अनेक विचार आएँगे, अनेक अनेक विचार आएँगे और बहुत सारे जब विचार आएँगे तब ध्यान देना कि अब देखो विचार आएँगे तभी विकल्प मिलेंगे। अब यहाँ पर विचार आने स्टार्ट हो गए। तो पहला चरण क्या था, समस्या आ गई, और दूसरा चरण हो गया कैसे समस्या का समाधान करना, मतलब विचार उत्पन्न होने का चरण शुरू हो गया। अब दिमाग में जब विचार उत्पन्न होने का शुरू हो गया है और बहुत सारे विचार उत्पन्न हो गए हैं, तब हमारे समक्ष तीसरी समस्या ये आएगी कि अब इनमें से कौन सा विचार अपनाया जाए। तब एक विचार से काम नहीं चलेगा। हो सकता है कि आ, विचार उत्पन्न होगा तो डेफिनेटली संभावनाएँ भी उत्पन्न होगी। मैंने पिछले स्लाइड में आपको बताया भी था, बहुत सारी संभावनाएँ उत्पन्न होगी। कौन सी संभावनाएँ? पॉसिबिलिटी जिसे अपन कहते हैं, इस प्रॉब्लम की आ, समस्या के समाधान की संभावनाएँ उत्पन्न होगी। और अब दिक्कत ये आएगी कि इनमें से किसको कैसे एडजस्ट किया जाए। तब हम क्या करेंगे कि बहुत सारे विचार लेंगे हम, अनेक अनेक विचार, अनेक विचारों का समायोजन करेंगे। अनेक विचारों का क्या करेंगे? समायोजन। समायोजन का क्या मतलब हुआ? क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि समस्या एक समाधान सॉल्यूशन से निकल जाए। कई बार कई प्रकार के एक साथ में अपने को उपाय करने पड़ते हैं, एक साथ सारे लोगों से बात करनी पड़ती है, एक साथ सारे विकल्प अपनाने पड़ते हैं, एक से अधिक विकल्प अपना कर ही हम कई बार समस्याओं से निपटते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि एक जो सॉल्यूशन हमारे दिमाग में आया था वो उसको निकाल देगा, ज़रूरी नहीं है। इसलिए हमें कई सारे विचारों का समायोजन करना पड़ेगा और इन विचारों के समायोजन में भी थॉट प्रोसेस बहुत योगदान देती है। और विचारों के सम, समायोजन के बाद में क्या होगा, विचारों के समायोजन के बाद में मैं इसको मिटा रहा हूँ, वैसे इसको अपन पीछे वीडियो में लिख चुके हैं, सॉरी स्लाइड में। तो विचारों के समायोजन हो गया। अब देखिए, अब देखो जब आ, एक ही समस्या के कई उपाय हमारे पास होते हैं और अपन उसको इकट्ठा करते हैं तो उनके बीच में जब इकट्ठा कर दिया तो उनके बीच में कोऑर्डिनेशन नहीं होता है। तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर इनके बीच में अन्वेषण करना पड़ेगा। और मतलब आप इसको यूँ कह सकते हो कि सिंथेसिस, सिंथेसिस, सिंथेसिस का मतलब आप इसको यूँ कह सकते हो संश्लेषण, संश्लेषण कह सकते हो। संश्लेषण का मतलब एक प्रकार से यूँ कहिए मिश्रण। अब इस प्रकार से अपने को एक मिश्रण करना पड़ेगा इन सारे विचारों का, और लास्ट में एक प्रबल सॉल्यूशन निकल कर बाहर आएगा। जैसे मैं यहाँ पे एक एग्जांपल दे देता हूँ आपको। जैसे आपके यहाँ पे कोई यूँ कहिए कोई आर्थिक समस्या उत्पन्न हो गई, कोई संकट आ गया, आर्थिक संकट आ गया, पैसे नहीं है पास में। अब इस आर्थिक संकट को कैसे दूर किया जाए, विचार उत्पन्न होने शुरू हो गए। बैंक के पास जाए, मित्र के पास जाए, सगे संबंधी के पास जाए, परिवार वालों के किसी के पास जाए, या पांच सात विचार उत्पन्न हुए, संभावनाएं निकली, घर बेच दें, ज़मीन बेच दें, गहने बेच दें, क्या करें यहाँ पे, पांच सात उदाहरण आपके पास विकल्प निकले। अब यहाँ पे आप आए, यहाँ पे आपने चुना उसको कि बेचेंगे कुछ नहीं, दोस्त से पैसे ले लेते हैं, उनमें से किसी में से एक में से, बैंक में अपन कोई लोन ले लेते हैं और ये तीन चार पॉइंट अपनाएंगे तो अपना पैसा पूरा हो जाएगा। ये करने के बाद में यहाँ पे आए और उसके बाद पूरी समीक्षा करी, कहाँ से कितना कितना लेना है, क्योंकि जो जो अपने दिमाग में आया था वो लोग सारे पैसे देंगे कि नहीं देंगे ये भी ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पे फिर क्या करेंगे, पूरी लिस्ट बनेगी, फाइनल टचअप दिया जाएगा कि इतने पैसे यहाँ यहाँ से इतनी इतने के ब्याज इंटरेस्ट से हम ले रहे हैं। यहाँ अन्वेषण हो गया और अन्वेषण होने के बाद में अब क्या होगा, और लास्ट में लास्ट में अन्वेषण हो गया और उसके बाद में उस प्लान को एक्टिव कर दिया जाएगा। एक्टिव, एक्टिव का मतलब हो गया आपके लागूकरण, सक्रिय, आप ये भी कह सकते हो, बिल्कुल क्या हो जाएगा, प्लान सक्रिय हो जाएगा। और निश्चित रूप से इतना सारा प्लान करने के बाद में अगर वो सक्रिय हुआ है तो वो सफल ही होगा, असफल नहीं होगा, और हमें मिल जाएगा हमारी समस्या का क्या समाधान। क्या मिल जाएगा? समाधान मिल जाएगा। तो समस्या आई थी और हमने इसका समाधान निकाल लिया। ये हैं आपके चिंतन के चरण। चिंतन के चरण कितने हो गए? समस्या को पहचानना, विचार उत्पन्न होना, विचारों का समायोजन करना, उसके बाद सिंथेसिस करना उसका, उसके बाद उसको एक्टिव करना, और लास्ट में हमारे को सॉल्यूशन मिल जाता है। ये होता है चिंतन। चाहे कोई आर्थिक समस्या हो, चाहे पढ़ाई की समस्या हो, किसी भी प्रकार की जब कोई समस्या होती है तो डेफिनेटली इनका एक प्रकार से उपयोग करके हम कोई भी समस्या का समाधान कर सकते हैं। ठीक है, तो अब वापस आता हूँ पॉइंट पे कि हमने क्या पढ़ा अभी तक। चिंतन के हमने अर्थ देख लिया, चिंतन के चरण देख लिए, और चिंतन के अब हम क्या देखेंगे, प्रकार देखेंगे कि चिंतन के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट मैं और भी ले सकता हूँ कि चिंतन को कौन-कौन प्रभावित करता है, क्योंकि चिंतन को, चिंतन के एक प्रकार से सामान्य उपकरण भी होते हैं कि हम जब चिंतन करते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ें हमें सपोर्ट कर सकती है, तो उसको हम समालोचनात्मक चिंतन में ले लेंगे, कोई नहीं। अब आते हैं चिंतन के प्रकार के ऊपर। ठीक है, तो चिंतन के प्रकारों की बात करेंगे। चिंतन के कौन-कौन से प्रकार हो सकते हैं। मैं सारे प्रकारों को नहीं बता रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि हमारा टॉपिक समालोचनात्मक चिंतन ही है, तो मैं यहाँ पर केवल केवल मोटे-मोटे आपको चिंतन बता रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए। सबसे पहले आता है मूर्त चिंतन। देखिए, मूर्त चिंतन क्या होता है, बहुत ही सामान्य बात है कि जो कोई चीज़ देखते हैं उसके बारे में सोचना क्या होता है, मूर्त चिंतन। मूर्त मतलब मूर्ति। आप कोई मूर्ति देख ली भगवान की, उसके बारे में क्या सोचते हो? आपने गांधी जी को देख लिया, उसके बारे में क्या सोचते हैं? आपने सुभाष चंद्र बोस को देख लिया, नेहरू जी को देख लिया, या कोई आपने किसी व्यक्ति को देख लिया, तो उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? प्रथम दृष्टया आपका क्या विचार उसके दिमाग में, आपके दिमाग में आता है उसके प्रति, वो आपके मूर्त चिंतन होता है। इसे प्रत्यक्ष बोध चिंतन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रत्यक्ष बोध चिंतन। ज़्यादा गहरा नहीं होता, सामान्य चिंतन होता है कि जो हमने प्रथम दृष्टि से देखा वही चिंतन है। जैसे जैसे दिल्ली गए, इंडिया गेट देख लिया। अब जैसे इंडिया गेट देखते अपने दिमाग में क्या चीज़ें आई कि इन्होंने बनाया था, ये किया था, वो किया था, इसके ऊपर नाम लिखे हुए, ये मूर्त चिंतन था। तो मूर्त चिंतन एक बहुत ही सामान्य चिंतन होता है जिसमें व्यक्ति जो सा देखता है, जैसा बाहरी रूप जैसे देखता है वैसा ही सोचता है। जैसे आपने मेरे को देखा, देखते आपने मेरे दिम-, आपके दिमाग में आ गया कि ये सर हैं, ये यहाँ लगे हुए हैं, यहाँ नौकरी करते हैं, ये पढ़ाते हैं, बस ये आपका मूर्त चिंतन था। उसके बाद में दूसरा आता है अमूर्त चिंतन।
एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग। अब देखिए एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग क्या होती है? अमूर्त चिंतन वो होता है जो हम देखते हैं और उसके बाद में उसके बारे में वो चीज़ें सोचते हैं जो हम देख नहीं, कोई देख नहीं पा रहा हो। फिर आप सोचोगे कि इन्होंने कैसे पढ़ाई की होगी, ये पढ़ते कैसे होंगे, ये क्या सोचते होंगे, मतलब आप मेरे बारे में वो कुछ जानना चाह रहे हो जो आप देख नहीं पा रहे हो। इंडिया गेट देख लिया, इंडिया गेट के बारे में जान लिया, अब उसके बाद में अगर आप और चीज़ें जान रहे हो कि किस मुख्य उद्देश्य क्या था ब्रिटिश का इंडिया गेट बनाने का, इसमें कौन-कौन से कारीगर थे, कौन सी शैली अपनाई गई है, मतलब वो चीज़ें जानने की कोशिश कर रहे हो जो आप देख नहीं रहे हो, उसे हम क्या कहते हैं? अमूर्त चिंतन। ये थोड़ा सा मूर्त चिंतन से ज़्यादा प्रभावी होता है, ज़्यादा बौद्धिक होता है और इसको सोचने के लिए एक प्रकार से परिपक्व बुद्धि की भी आवश्यकता होती है। संप्रत्यात्मक भी बोलते हैं इसे, संप्रत्यात्मक चिंतन। देखो विद्यार्थियों, मैं आप स्पष्ट कह देता हूं, मैं चिंतन पाठ नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं मेरे को आपको अपने मेरे टॉपिक पे ला रहा हूं। उस टॉपिक को समझने के लिए इसके बारे में थोड़ा बहुत जानना आपको जरूरी है। तो अमूर्त चिंतन क्या होगा? अमूर्त चिंतन वो होता है जो मतलब हम जिसके बारे में ज़्यादा जान, सिर्फ देखा ही है, उसके बारे में हम वो सोच रहे हैं जो हमने देखा नहीं है, ये होता है आपके वो अमूर्त चिंतन। तीसरा है तार्किक चिंतन। तार्किक चिंतन ये चिंतन की सर्वोच्च रूप होता है, सर्वोच्च चिंतन होता है एक प्रकार से ये, क्योंकि तर्क के बेस पर बात की जाती है इसमें, सर्वोच्च चिंतन है ये, जिसमें तर्क के आधार पर चिंतन किया जाता है। सर्वोच्च चिंतन है कौन सा? तार्किक चिंतन। तर्क के बेस पे बात की जाती है, फैक्ट के बेस पे बात की जाती है, कोई भी लक्ष्य नहीं होता। तो कहने का मतलब ये होगा कि जब तर्क के बेस पे बात करेंगे हम, जब भी सोचेंगे बिल्कुल फैक्ट के आधार पे सोचेंगे, तो उसे अपन विचारात्मक या तार्किक, इसे विचारात्मक भी कहते हैं, तार्किक चिंतन बोला जाता है। बहुत ही, और ये छोटे लेवल पे काम नहीं करता, जनरली बड़े लेवल पर ही काम करता है, क्योंकि हर कोई फैक्ट नहीं रख सकता। सृजनात्मक चिंतन, घर बनाना है, नक्शा बनाना है, या कोई बिल्डिंग बनानी है, उसके बारे में सोचना, कोई क्रिएटिव विचार लाना, कोई सॉफ्टवेयर बनाना हो, चाहे कोई ऐसा काम करना जो पहले नहीं हुआ हो, ऐसे कोई नए आविष्कार करने हो, ये सारी की सारी जो सोच होती है उससे अपन क्या कहते हैं? सृजनात्मक चिंतन कहते हैं। काफ़ी बेहतरीन चिंतन होता है। उसके बाद अभिसारी चिंतन। अभिसारी चिंतन क्या होता है? अभिसारी का मतलब होता है एक प्रकार से कन्वर्जेंट, नहीं डाइवर्जेंट नहीं, सॉरी कन्वर्जेंट। अभिसारी चिंतन, देखो अभिसारी चिंतन एक संकीर्ण चिंतन है। यूं कहिए कि आप उतना ही सोच पाते हो जितना आपको एक प्रकार से दिया जाता है। जैसे मान लो कि आप परीक्षा देने गए रीट की, और रीट की परीक्षा में आपके पास सामने दो प्रश्न आए, वैकल्पिक प्रश्न आ गए, तो अब आपके सामने वो चार विकल्प है, उन उत्तर प्रश्न पढ़ के हम चार विकल्प में से आपको उत्तर निकालना है। तो डेफिनेटली आपकी सोच जो है वहाँ पे संकीर्ण है, उन चार विकल्प से ज़्यादा आप सोचोगे भी नहीं। तो परीक्षाओं में जनरली जो प्रश्न वगैरह आते हैं वो अभिसारी चिंतन को बढ़ावा देते हैं, बिल्कुल ज्ञानवर्धक होते हैं, संकीर्ण होते हैं और व्यक्ति की सोच को सीमित दायरे में ही रखते हैं।
तो गृह कार्य देना हो स्कूलों के अंदर, सिलेबस पढ़ाना हो, प्रश्न देने हो, ये सारे सारी कैसी चिंतन होता है, ये सारा अभिसारी चिंतन होता है। उसके बाद में एक आता है अपसारी चिंतन। अपसारी चिंतन, अपसारी चिंतन जो होता है ये एक प्रकार से, अपसारी चिंतन का मतलब होता है डाइवर्जेंट, और डाइवर्जेंट का मतलब ये हुआ एक प्रकार से भिन्न भिन्न सोच दृष्टि रखना। देखो अपसारी अभिसारी क्या होता है मैं यहाँ पे बता देता हूँ। जब कोई दो चीजें एक दूसरे आमने सामने आती है तो उसे अपन कहते हैं अभिसारी, और जब दूर जाती है तो हम उसे कहते हैं अपसारी। मतलब ये हुआ कि अपसारी चिंतन में दूर दूर तक सोचा जाता है, कोई दायरा नहीं होता। नए आविष्कार के बारे में सोचना हो, नई खोजों के बारे में सोचना हो, यूँ कहिए कि विज्ञान से संबंधित बातें हो रही है। अपसारी चिंतन का मतलब होता है बहुत ही एक प्रकार से अपसारी सोच रखना, बहुत ब्रॉड सोचना। तो अपसारी सोच ब्रॉड सोचता है, मतलब विस्तृत सोचता है, अभिसारी संकीर्ण सोचता है। परीक्षाओं में प्रश्न वगैरह यहाँ पे होते हैं, नवीन खोजें, आविष्कार वगैरह जो भी होते हैं वो सारे अपसारी चिंतन में होते हैं। तो अभिसारी चिंतन, अपसारी चिंतन, सृजनात्मक चिंतन, तार्किक चिंतन, अमूर्त चिंतन, मूर्त चिंतन, और इसके अलावा आत्मचिंतन, खुद ही सोचना अपनी समस्याओं के बारे में, खुद को सुधार करना, खुद की कमियों को देखना, उसमें सुधार लाना। तो आत्मचिंतन का मतलब होता है खुद के बारे में ही एक प्रकार से सोचना और उसके ऊपर बात करना। और एक आता है लास्ट में हम अगर अपन कहें तो होता है विवेचित चिंतन, या मैं सृजनात्मक को यहाँ पे मिटा रहा हूँ, जगह नहीं है। हम्म, अब आता है लास्ट में समालोचनात्मक चिंतन। समालोचनात्मक चिंतन, जैसे विवेचनात्मक चनात्मक चिंतन भी कहते हैं। तो देखिए, तो चिंतन हमने पढ़ लिया। देखिए वापस ला रहा हूँ पॉइंट पे, चिंतन हमने पढ़ा, चिंतन में अर्थ देख लिया, इसके चरण देख लिए, इसके प्रकार देख रहे हैं। प्रकार में हमने अभी देखा है आपके कई प्रकार देखे हैं, जैसे मूर्त, अमूर्त, तार्किक, समालोचनात्मक, संकीर्ण, सॉरी अभिसारी, अपसारी, आत्मचिंतन और आप सृजनात्मक चिंतन और समालोचनात्मक चिंतन। कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक मैंने सृजनात्मक वाला लिखा था अलग से, आठ। तो आप क्या करना, आठों के नाम लिखना, पीछे एक एक लाइन जो मैंने ऐड की थी वो लिख लेना। अब अपन आते हैं अपने मेन टॉपिक पे, समालोचनात्मक चिंतन क्या होता है, विकास क्या होता है। देखिए पॉइंट समझिए इस चीज़ को, पॉइंट स्पष्ट था, अर्थ देख लिया था, चरण देख लिए थे, प्रकार देख लिए, और अब प्रकार में सबसे मेन प्रकार पे आए हैं समालोचनात्मक चिंतन क्या होता है, और उसमें हम सबसे पहले देखेंगे इसकी परिभाषा। ठीक है, Critical Thinking, मैं सीटी लिखूंगा, बार बार समालोचनात्मक नहीं लिखूंगा। सीटी का मतलब हो गया Critical Thinking या समालोचनात्मक चिंतन। अब बात यह आती है कि समालोचनात्मक चिंतन होता क्या है, और समालोचनात्मक चिंतन जरूरी भी क्यों है, ठीक है। समालोचनात्मक, समालोचनात्मक देखो नाम से विदित है। अब मैं इसको थोड़ा सा समझाता हूँ। समस्या आ गई और अब इसका अपने को क्या करना है, समाधान निकालना है। चिंतन है तो ये प्रोसेस तो रहेगी, समस्या और समाधान ये प्रोसेस तो हर जगह रहेगी। चिंतन के चाहे मूर्त चिंतन हो, चाहे अमूर्त चिंतन हो, चाहे समालोचनात्मक हो, हर चिंतन में ये बात तो रहेगी। अब बात ये आती है कि समालोचनात्मक अलग कैसे है, तो अलग कैसे है इसके कुछ पॉइंट लाता हूं मैं बीच में। देखिए समालोचनात्मक में क्या होता है कि जब भी किसी समस्या का समाधान करते हैं तो बिल्कुल तर्कपूर्ण बात होती है, तर्क रखे जाते हैं, फैक्ट, बिना फैक्ट की बात नहीं होती। जैसे कोर्ट रूम में जाके जब कोई बात वकील बात करते हैं, बिल्कुल फैक्ट आधारित बात की जाती है, बिल्कुल तर्क रखे जाते हैं वहाँ पे, तब जाके कोई निर्णय आ पाता है। तो समालोचनात्मक में तर्क बहुत ज़रूरी है, कल्पना यहाँ काम नहीं करती है, तर्क बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और तर्क पर बात की जाती है, तर्कना कहते हैं उसे। तो यहाँ पे तर्कना होती है। तर्कना का मतलब क्या हुआ, फैक्चुअल बात करना, बिल्कुल कट टू कट, बिल्कुल एविडेंस के साथ बात की जाती है, बिल्कुल तर्क के साथ बात होती है। इसके अलावा क्या होता है, विश्लेषण होता है। हर चीज़ का विश्लेषण किया जाता है, क्योंकि बिना विश्लेषण के यहाँ पर समालोचनात्मक में बात नहीं होती। तो एक प्रकार से पूरा विश्लेषण होता है, पूरा एनालिसिस किया जाता है कि किस तरह से किस तरह से समस्या का समाधान होगा, समस्या है क्या, समाधान कैसे होगा, इस समाधान के अंदर भी क्या-क्या समस्याएं आ सकती है। तो हर चीज़ का क्या किया जाता है, यहाँ पे विश्लेषण किया जाता है। उसके बाद क्या होगा, क्या और कैसे का जवाब ढूंढा जाता है, क्या व कैसे का जवाब ढूंढा जाता है। क्यों, कैसे, जैसे समस्या क्या है और इसका समाधान कैसे होगा, हर एक बिंदु पर डिटेल से बात की जाती है। और डिटेल से बात करने के बाद में क्या होता है कि फिर ये देखा जाता है, समस्या पर डिटेल से बात करने के बाद में इसके समाधान पर डिटेल पे आया जाता है। और समाधान में डिटेल पे आते हैं तब कई बार क्या होता है ना, समाधान में भी कई समस्या निकल जाती है, उनका फिर डिटेल से वर्णन किया जाता है। तो कहने का मतलब होता है कि जब आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं तब आप क्या और कैसे के जवाब तलाशोगे तब आपको पता चलेगा कि आपका टॉपिक तैयार ही नहीं है। मान लो कि जैसे सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ रहे थे, उसमें आपने पढ़ा कि मान लो कि वहाँ आपने सामाजिक जीवन के बारे में पढ़ रहे थे, तो अब आप खुद से क्वेश्चन कीजिए कि बस इसका सामाजिक जीवन कैसे चल रहा था, हमें इसके बारे में किस प्रकार से पता चलता है। जब आप उस टॉपिक के बारे में खुद से सवाल करोगे तो क्या और कैसे जैसे सवाल करोगे तो वो आपका टॉपिक बहुत तरीके से अच्छे से विश्लेषण उसका हो जाएगा। तो जब भी समालोचनात्मक चिंतन होता है तो एक व्यक्ति तर्क आधारित बात करता है, विश्लेषण आधारित बात करता है और क्या वह कैसे जैसे सवाल पूछकर एक प्रकार से आत्म अवलोकन करता है। आत्म अवलोकन का क्या मतलब हुआ?
आत्मावलोकन का मतलब ये हुआ कि अपनी कमियाँ जो है इस समस्या के दौरान उसको भी वो देखता है, उन कमियों को पूरा करने का प्रयास करता है, हर पहलू की जाँच करता है। वो क्या करता है? हर पहलू की समीक्षा करता है, हर पहलू, हर पहलू की समीक्षा होती है। ऐसा नहीं हो एक पक्ष नहीं देखा जाता, उस समस्या का हर पक्ष उस समय देखा जाता है और साथ-साथ में आलोचनाएँ भी करता है वो, और लास्ट में कोई उत्कृष्ट समाधान निकलता है, उत्कृष्ट समाधान। अब समझिए इस चीज को। अब आपको कोई समालोचनात्मक चिंतन की परिभाषा पूछें तो क्या परिभाषा आप दे सकते हो? देखो, ये जितनी भी परिभाषा मैं मेरे स्तर पर बता रहा हूँ, किसी किताब में आपको शायद अलग ही मिले, लेकिन भाव चेंज नहीं होगा, शब्द चेंज हो सकते हैं। परिभाषा क्या हो सकती है कि किसी समस्या के या किसी विषय पर तर्क, विश्लेषण, आत्म अवलोकन, हर पहलू की समीक्षा करते हुए उसका आलोचनात्मक परीक्षण के द्वारा उत्कृष्ट समाधान निकालना, आत्म सॉरी उत्कृष्ट समाधान निकालना समालोचनात्मक चिंतन कहलाता है। पॉज करिए और इस परिभाषा को लिखिए। वापस बोलूं, जरूरत नहीं है वापस बोलने की। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन की यही खूबसूरती कि आप उसको रोक के आराम से उसको लिख सकते हैं। परिभाषा को परिभाषा बोल दी है, इस परिभाषा में क्या-क्या तत्व थे उसका आप ध्यान रखना। तर्क, विश्लेषण, क्या व कैसे का आत्मावलोकन, हर पहलू की समीक्षा, आलोचना करते हुए उत्कृष्ट समाधान निकालना ही क्या कहलाता है? सीटी कहलाता है, Critical Thinking कहलाता है। और ये Critical Thinking जो है ये एक प्रकार से यूँ कह सकते हो कि ऐसी सोच होती है जिसमें हम न केवल समस्या देखते हैं, न केवल समाधान देखते हैं, बल्कि दोनों के हर पहलू का डिटेल से हम क्या करते हैं, इसका विश्लेषण करते हैं, आत्मावलोकन करते हैं, इसकी पूर्ण रूप से क्या की जाती है, समीक्षा की जाती है। तो हम कह सकते हैं कि इस प्रकार की परिभाषा आती है हमारे किसकी, ये परिभाषा आ गई हमारे समालोचनात्मक चिंतन की, ये थी इसकी परिभाषा। समझ गए होंगे आप। तो परिभाषा में इन शब्दों का बहुत ही महत्व है यहाँ पे, तो आप इन शब्दों को ध्यान रखना। तर्क, विश्लेषण, क्या कैसे का आत्मलोकन, उत्कृष्ट समाधान, आलोचनाएँ भी होती हैं, हर पहलू की समीक्षा की जाती है। और मैं यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल दे देता हूँ बढ़िया सा समालोचनात्मक चिंतन का। जैसे मान लो कोई गरीबी या बेरोजगारी या यूँ कहिए कि कोई सामाजिक कुरीति के बारे में आपके ऊपर आ गया कि भाई सामाजिक कुरीति की समालोचनात्मक यूँ कीजिए कि आप उसका विश्लेषण कर लीजिए। तब आप क्या करोगे, सामाजिक कुरीतियों के बारे में सबसे पहले उसके तर्क के आधार पर बात करोगे कि ये कुरीतियाँ है या नहीं है। तो पूरा ऐतिहासिक, राजनीतिक, कानूनी अधिकार पूरा तर्क करने के बाद उसको आप सिद्ध करोगे कि वास्तव में ये समस्याएं हैं। उसके बाद में इनका विश्लेषण करोगे इन समस्याओं के क्या-क्या कारण आ रहे हैं। उसके बाद आप पता करोगे कि ये समस्या क्यों बनी हुई है, ये समस्या कैसे बनी हुई है, ये समस्या अभी तक दूर क्यों नहीं हुई। उसके बाद में समस्या का आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, संवैधानिक, कानूनी हर प्रकार का पहलू देखा जाएगा। देखने के बाद में उन समस्याओं की और उन समस्याओं के ऊपर सरकार ने जो प्रयास किए थे उनकी आलोचना की जाएगी और आलोचनाएं करने के बाद में लास्ट में एक उत्कृष्ट प्रकार का समाधान निकलेगा और उस समाधान में ये लिखा जाएगा कि किस तरह से हमारी कमियां रही और किस तरह से इन कमियों के द्वारा ये निश्चित लंबे समय तक ये समस्या बनी रही और आगे क्या किया जाए कि ये समस्याएं जो है वो समाप्त हो जाए। तो कहने का मतलब ये था यहाँ पे कि इस प्रकार से ये सारी चीज़ें करेंगे तब जाके समालोचनात्मक चिंतन जो है वो सक्सेस होगा। अब मैं आता हूँ वापस अपने इस बिंदु पे, परिभाषा होगी। अब आता हूँ मैं विधियों पे कि कौन सी ऐसी विधियाँ हैं जिनकी सहायता से ये सारी प्रोसेस होती है। कौन सी प्रोसेस, ये सारी प्रोसेस किस विधि से हो सकती है, कौन कौन सी विधियों का उपयोग किया जाता है। मैं बहुत ही सामान्य तरीके से इसको आपको बता देता हूँ कि सीटी की विधियाँ। अब हम समालोचनात्मक की विधियों का क्या मतलब है कि हम विधियों का मतलब ये हुआ कि समालोचना कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, समस्या आ गई, समाधान करेंगे कैसे उसका। तो इसके बहुत सारे तरीके हैं, हम कई तरीके अपना सकते हैं। सबसे पहला, सबसे आसान तरीका चर्चा विधि। कल हमने बात की थी इसके ऊपर, चर्चा विधि मतलब क्या हुआ, इसमें हम वाद विवाद का आयोजन भी कर सकते हैं, इसमें हम कोई संवाद का आयोजन कर सकते हैं, इसमें कोई विमर्श का आयोजन कर सकते हैं, यहाँ पर हम कोई पैनल बिठा के बातें कर सकते हैं, पैनल में चर्चा कर सकते हैं, यहाँ पर कोई विषय गोष्ठी सिंपोजियम का आयोजन कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, सिंपोजियम कर सकते हैं, यहाँ पर कोई यूँ कहिए कि व्याख्या की जा सकती है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जो चर्चा विधि थी, जिसकी चर्चा मैं कई एक वीडियो में कर चुका हूँ पहले, तो चर्चा विधि के द्वारा बहुत सारी चर्चाएं करके यहाँ से किसी न किसी प्रकार की तर्क, विश्लेषण, आत्मावलोकन वगैरह ये सारी चीज़ें की जा सकती है। चर्चा विधि के अलावा एक पॉइंट ये चर्चा विधि आ जाएगा। दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा होता है ब्रेन स्टॉर्मिंग।
ब्रेन स्टॉर्मिंग क्या होता है? हिंदी में कहें तो मानसिक उद्वेलन, मानसिक उद्वेलन, मस्तिष्क उद्वेलन कह सकते हो। उद्वेलन मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि ग्रुप बिठा दिया, सामान्य बता रहा हूँ मैं, डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, कोई ग्रुप बिठा दिया और उसमें आपने उस समस्या को छोड़ दिया, तो वहाँ पे जितने भी लोग बैठे होंगे, जो भी बच्चे बैठे होंगे या विद्वान बैठे होंगे, वो अपने अपने क्या देंगे, विचार देंगे। अचानक से विचार प्रस्फुटित होंगे और उन सारे वही विचारों से वापस लास्ट में क्या निकलेगा, समाधान निकलेगा। तो ब्रेन स्टॉर्मिंग भी की जा सकती है, ये एक प्रकार की विधि होती है। इसके अलावा और क्या किया जा सकता है? इसके अलावा रोल प्लेइंग या भूमिका निर्वहन। एक ग्रुप बना दो और ग्रुप बनाने के बाद में उस समस्या से संबंधित हर एक व्यक्ति को एक भूमिका दे दो, किसी को आ, उसका सांस्कृतिक पक्ष दे दो, किसी को उसका आर्थिक पक्ष दे दो, किसी को उसका राजनीतिक पक्ष दे दो, किसी को सामाजिक पक्ष दे दो, सभी को अलग अलग भूमिकाओं में नियुक्त कर दो और उसके बाद में वो व्यक्ति क्या करेंगे, अपनी अपनी भूमिका का निर्वहन करते हुए विभिन्न प्रकार के विचार उत्पन्न करवाएँगे, विभिन्न प्रकार के आयामों पर चर्चा करेंगे, उसके बाद में विभिन्न प्रकार के समाधानों पर भी आएँगे। तो वो यूँ कह सकते हो कि रोल प्लेइंग विधि भी अपनाई जा सकती है। यहाँ पे रोल प्लेइंग समाजशास्त्र की एक विधि है। तो कहने का मतलब है कि चर्चा विधि हो सकती है, ब्रेन स्टॉर्मिंग हो सकती है, रोल प्लेइंग हो सकता है। इसके अलावा दो विधियां और भी हो सकती है। हम्म, इसके अलावा वार्म अप विधि भी हो सकती है। वार्म अप का मतलब क्या हुआ? वार्म अप का मतलब होता है वातावरण तैयार करना, एटमॉस्फेयर क्रिएट करना, बाहरी वातावरण। तो बाहरी क्षेत्रों में ऐसा एटमॉस्फेयर बनाकर भी विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान किया जा सकता है। इसकी सीमा है, सीमा ये है कि आ, हर सम, आ, समस्या पर वार्म अप विधि लागू नहीं हो सकती। कुछ समस्याएँ जैसे बाहरी ग्राउंड लेवल की जो समस्याएँ हैं उनके ऊपर ये एक प्रकार से आ, विधि को अपन लागू कर सकते हैं। वातावरण का निर्माण किया जा सकता है, प्रश्नोत्तरी करवाई जा सकती है, प्रश्नोत्तरी करवा के भी कुछ समस्याओं के समाधान किए जा सकते हैं। तो तो इस प्रकार से खेल भावना के साथ भी किए जा सकते हैं। तो इस टाइप से ये हर जगह लागू नहीं होती, कुछ कुछ चुनिंदा क्षेत्रों में इसको लागू किया जा सकता है वार्म अप विधि को। इसके अलावा आपकी आती है मौन खंड विधि, जिसमें सारों की मौन तोड़ी जाती है, तो उसको अपन लिख लेते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना बाद में।
मौन खंड विधि। मौन खंड का क्या मतलब? खंड यानी तोड़ना और मौन यानी चुप्पी। तो सभी की चुप्पी तोड़ना, चुप्पी तोड़ना, ताकि हर विद्यार्थी जो भी लोग भाग लेते हैं सभी अपने अपने मौन को तोड़कर सभी अपने अपने विचार जो है वो वहाँ पे व्यक्त करें। तो सभी के विचार यहाँ पे व्यक्त किए जाते हैं, सभी के विचार होते हैं, सभी के विचार, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी और भी हो सकती है। तो ये पांच मुख्य विधियां थी जो मुझे ठीक लगी और आ, किताबों में भी ये पांच ही विधियां लिखी हुई है। तो समालोचनात्मक चिंतन को करने के ये पांच विधियों का सहारा लिया जा सकता है, किसी एक का भी लिया जा सकता है और पांचों का एक साथ भी लिया जा सकता है। ये अपने ऊपर डिपेंड करता है कि अपन उसका कौन सा उपयोग लेते हैं। अब इसका स्क्रीनशॉट एक ले लो, इससे क्या होगा आपको एक प्रकार से आइडिया हो जाएगा इसका, ठीक है। ये हो गया हमारा इसका ये पॉइंट। मैं वापस आ रहा हूँ, हमने पढ़ा है, परिभाषा देख ली, विधियाँ देख ली, और अब हम देखेंगे कि ऐसे कौन से सहायक ऐसे कार्य होते हैं जो मतलब इस विधि को एक प्रकार से और ज़्यादा एक्टिवली लागू करते हैं। तो ऐसे यूँ कहिए कि समालोचनात्मक चिंतन के विकास को प्रभावित करने वाले कारक भी हम इसको कह सकते हैं। तो अब अपन आते हैं अगले पॉइंट पे, सहायक कार्य या सीटी को प्रभावित करने वाले कार्य, प्रभावित करने वाले कार्य। कार्य की जगह तत्व लिख लेते हैं। वो कौन से फैक्टर हैं जो इस समालोचनात्मक चिंतन को प्रभावित करते हैं। एक एक पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहले रुचि। देखो रुचि जो होती है ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है और सॉरी रुचि, इंटरेस्ट, रुचि। देखिए रुचि क्यों महत्वपूर्ण है? बिना रुचि के, बिना रुचि के किसी भी समस्या का समाधान नहीं हो सकता। आप Critical Thinking की बात कर रहे हो, Critical Thinking के लिए रुचि तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसमें हर आयाम को अपने को चेक करना है, सही गलत का आंकलन करना है, आलोचनाएं भी करनी है, उसका समाधान भी देना है, सुझाव भी देने हैं। Critical Thinking में सब होता है। तो ऐसी कंडीशन में विद्यार्थी की रुचि होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो रुचि सबसे ज़्यादा यूँ कहिए कि Critical Thinking को प्रभावित करने वाला तत्व है। अगर रुचि नहीं है उस किसी विद्यार्थी की उसमें, तो वो डेफिनेटली Critical Thinking उस विषय या मुद्दे के प्रति नहीं रख सकता। रुचि के बाद में दूसरा जो पॉइंट आता है सबसे महत्वपूर्ण होता है प्रेरणा, क्योंकि मोटिवेशन बहुत ज़रूरी होता है। जब भी कोई जब भी कोई ऐसे मुद्दे पर विश्लेषण कर रहे हो, आपको कोई मुद्दा दे दिया, उसके ऊपर आपको समालोचनात्मक चिंतन करना है। समालोचनात्मक चिंतन का क्या मतलब हुआ? आपको उसका सही भी बताना है, गलत भी बताना है, आलोचना भी करनी है, सुझाव भी देने हैं, समस्या क्या है ये भी बताना, मतलब हर आयाम को टच करना है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, कई बार ऊबियत बोरिंग हो जाती है, और जब बोरिंग होती है तो तो विद्यार्थी को एक प्रकार से मोटिवेट करना बहुत ज़रूरी होता है, प्रेरणा देना बहुत ज़रूरी होता है। तो प्रेरणा का जो कारक है, ये कारक भी एक प्रकार से अति आवश्यक है, और जब प्रेरणा मिलेगी तो डेफिनेटली बच्चा क्या करेगा, पुनः जोश के साथ में उस चीज़ को आगे बढ़ाएगा। प्रेरणा के साथ बाद में तीसरा पॉइंट आता सतर्कता। देखो, एक प्रकार से सतर्कता बहुत ज़रूरी है, अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। अगर सतर्क नहीं है बच्चा, अवेयर नहीं है, तो एक सतर्कता को यहाँ अपन जागरूकता भी लिख सकते हैं, दोनों चीज़ें लगभग लगभग सेम है। जागरूकता इसलिए ज़रूरी है कि ये होगा तभी वो विश्लेषण अच्छे से कर पाएगा। आप सोचिए, आप पढ़ाई से बहुत दूर हो जाते हो, करंट अफेयर से दूर हो जाते हो, समाज से दूर रहते हो, या यूँ कहिए कि नेशनल इंटरनेशनल इश्यूज से दूर रहते हैं, तो होगा क्या, आप सतर्क नहीं है, जागरूक नहीं है। तो जागरूक नहीं है तो आप कभी भी एक प्रकार से अच्छे व्यूज़ नहीं दे पाओगे। तो सतर्कता रहनी भी बहुत ज़रूरी है यहाँ पे। इसके अलावा लचीलापन बहुत ज़रूरी है। आप बहुत ज़्यादा यूँ कहिए कि बहुत ज़्यादा कठोर होकर ये ऐसे काम नहीं कर सकते, इसके लिए आपको लचीला भी होना पड़ता है। थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़रूरी है, लचीलापन। फ्लेक्सिबिलिटी होगी तो आप अपने विचारों में उदारता लाओगे, नम्रता लाओगे, और जब हम नम्र होंगे तो निश्चित रूप से वो विनम्रता हमारे को बहुत सारी कुछ चीज़ें जो है वो सिखा सकती है। इसके अलावा पांचवा बिंदु क्या बन सकता है कि तत्परता भी होनी चाहिए। तत्परता का क्या मतलब है? तत्परता का मतलब ये कि ऐसे आलसी, आलसीपन भी नहीं होना चाहिए। हर वक्त एक प्रकार से रहना चाहिए कि मैं इस समस्या के लिए तैयार हूँ, इसको सोचने के लिए तैयार हूँ, इसके ऊपर काम करने के लिए तैयार हूँ। इसके अलावा क्या होना चाहिए, इमोशंस भी होने चाहिए और गति भी होनी चाहिए, वेग, संवेग, संवेगात्मकता भी होनी चाहिए, क्योंकि बिना इमोशंस के कोई काम नहीं होता। संवेगात्मकता जितनी ज़्यादा होगी तो वो अपन है वो बहुत ही इंटरेस्ट के साथ काम कर सकते हैं। इसके अलावा वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए। वस्तुनिष्ठता, वस्तुनिष्ठता का क्या मतलब होता है, न्यूट्रलिटी। मतलब इसको अपन यूँ कह सकते हैं कि पूर्वाग्रह नहीं होना चाहिए। पूर्वाग्रह क्या होता है कि किसी वस्तु के प्रति, किसी विषय के प्रति पहले से स्थापित धारणा पूर्वाग्रह कहलाती है। जैसे आपने कहीं से सुन लिया कि आ, आ, ये सर अच्छा नहीं पढ़ाते, आपके दिमाग में धारणा बैठ गई है वो सर अच्छा नहीं पढ़ाते। आप कभी नहीं पढ़े उनसे, लेकिन आपने किसी से सुना है और सुन के आप कह रहे हो अच्छा नहीं पढ़ाते। परिणाम क्या निकला? परिणाम ये निकला कि अपने दिमाग में पूरा आग्रह बैठ गया, हम वस्तुनिष्ठ नहीं रहेंगे। अगर अपन किसी किसी विषय के प्रति वस्तुनिष्ठ नहीं है, पूर्वाग्रही है, तो डेफिनेटली हम कभी Critical Thinking नहीं रख सकते। हम आलोचना उस व्यक्ति की कर ही नहीं सकते। अगर अपने फेवर का है तो हम आलोचना नहीं कर सकते, अगर अपने पक्ष का नहीं है और अपने विपक्ष का है तो हम उसकी प्रशंसा नहीं कर सकते। तो Critical Thinking में क्या होता है, प्रशंसा भी होती है, आलोचना भी होती है। जहाँ प्रशंसा की जानी चाहिए वहाँ प्रशंसा होती है, जहाँ आलोचना होनी चाहिए वहाँ आलोचना होती है। तो ये होना बहुत ज़रूरी है। एक और बिंदु आ सकता है, ग्रहणशीलता। ग्रहणशीलता का क्या मतलब होता है? ग्रहणशीलता का मतलब ये होता है कि हर विचार को ग्रहण करना, ऐसे ढीठ नहीं बनना कि नहीं ये विचार नहीं लूँगा वो नहीं लूँगा, हर एक को सुनना अच्छे से, उनके जहाँ कहीं से अच्छा विचार मिल रहा है उसको ग्रहण करना, जिससे क्या होगा कि थिंकिंग और ज़्यादा अब्रोड होगी। तो Critical Thinking में ये सारा की सारा चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। रुचि होनी चाहिए, प्रेरणा होनी चाहिए, सतर्कता होनी चाहिए, लचीलापन होना चाहिए, जागरूकता होनी चाहिए, तत्परता होनी चाहिए और आपके ग्रहणशीलता होनी चाहिए, संवेगात्मकता होनी चाहिए, वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए। ये सारी जब बातें होगी तो फिर क्या होगा कि Critical Thinking और बेहतर तरीके से सामने आ सकती है। ठीक है, और लास्ट में लिख लेते हैं कि इसका महत्व, लाभ, उद्देश्य क्या हो सकता है। इसमें कुछ ज़्यादा बताने की आवश्यकता भी नहीं है क्योंकि आपको बहुत अच्छे से पता चल चुका है कि Critical Thinking क्या है। जब टॉपिक के बारे में पता चल जाता है कि वो टॉपिक है क्या, तो फिर उसमें यूँ कहिए कि ज़्यादा दिक्कत होती नहीं है कि भाई उसमें क्या-क्या दिक्कत है क्या नहीं है। तो क्या है महत्व वगैरह एक एक चीज़ बता देते हैं कि Critical Thinking से महत्व बता देते हैं इसके, और यूँ यूँ कह सकते हो कि क्यों ज़रूरी है ये, क्यों ज़रूरी है ये। तो हम कहेंगे कि समस्याओं का, समस्याओं का तार्किक समाधान, समाधान होता है के लिए ज़रूरी है। विश्लेषणात्मक, विश्लेषणात्मक समस्या, हर आयाम का विश्लेषणात्मक विवेचना, विश्लेषणात्मक विवेचना ज़रूरी होती है, ये बहुत ज़रूरी होता है। अब जो विद्यार्थी है, विद्यार्थियों की जो, विद्यार्थियों की सोच व्यापक होती है, सोच व्यापक होती है, सोच व्यापक होती है। क्यों? क्योंकि विद्यार्थी फिर हर आयाम के बारे में उसको आ, मतलब यूँ कहिए कि आगे बढ़ाने, हर आयाम के बारे में सोचेगा तो विद्यार्थी की सोच क्या हो जाती है, व्यापक हो जाती है, मुद्दों का विश्लेषण हो जाता है, समस्याओं का तार्किक समाधान मिलता है। और इसके अलावा, आ, इसके अलावा हमें और भी बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं। सृजनशीलता बढ़ती है, जागरूकता बढ़ती है, सृजनशीलता बढ़ती है, सृजनशीलता, व्यावहारिकता बढ़ती है, व्यावहारिकता बढ़ती है। ये सारी चीज़ें जो है ये हमें बड़ा यूँ कहिए कि इसका Critical Thinking का सबसे बड़ा महत्व यही है कि ये सारी चीज़ें हमारे को सीखने को मिलती है यहाँ पर। तो ये सारी बातें थी इसमें, इसके महत्व वगैरह थे इसके समालोचनात्मक चिंतन के। तो परिभाषा होगी, विधियाँ होगी, कार्य हो गए, कुछ महत्व वगैरह हो गए। इसमें आप और भी महत्व ऐड कर सकते हो, ज़्यादा कुछ है नहीं। आ, विकास कैसे, ये अपन ने कैसे क्यों लिखा था, यहाँ पे कोई पॉइंट था शायद भूल रहे हैं हम, विकास कैसे यहाँ पे क्यों लिखा था इस जगह पे, या वैसे ही लिख लिया होगा, कुछ पॉइंट रह गया होगा मेरे हिसाब से, रहा नहीं यहाँ पे कि समालोचनात्मक चिंतन का विकास ही पढ़ रहे हैं हम कि इसको और बेहतर कैसे किया जा सकता। हाँ यही पॉइंट था, बेहतर कैसे किया जा सकता है। तो बेहतर कैसे किया जा सकता है इसके पॉइंट भी हम कुछ ले सकते हैं कि इसको और बेहतर कैसे किया जा सकता है, बेहतर कैसे किया जा सकता है। उसके कोई प्रश्न तो नहीं बनते, फिर भी मैं आ, कुछ पॉइंट आपको बता देता हूँ। जैसे शिक्षक को बहुत सक्रिय रहना चाहिए और सक्रिय रहकर जितने भी अपने विद्यार्थी हैं उनको बाल्य अवस्था से ही, स्टार्टिंग से ही, बाल्य अवस्था से ही इस प्रकार की सोच की ओर डाइवर्ट कर देना चाहिए। शिक्षक को बहुत ही स्नेहपूर्ण व्यवहार करना चाहिए बच्चों के साथ में, क्योंकि अगर वो थोड़ा सा अख्तियार, बेकार रुख अख्तियार करेगा तो बच्चे भाग नहीं लेंगे। तो शिक्षक की सक्रियता, बाल्य अवस्था, स्नेहपूर्ण, इसके अलावा शिक्षक के द्वारा बच्चों को कंटिन्यू प्रोत्साहित भी करना चाहिए। और इसके अलावा सरकारों को भी इस प्रकार के टॉपिक्स वगैरह सिलेबस में डालने चाहिए, जिससे क्या होगा कि समालोचनात्मक चिंतन का विकास हम कर सकते हैं। बाकी बच्चों की जिज्ञासाओं को भी पूरा करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें शिक्षक के ऊपर डिपेंड करती है, तो शिक्षक उसको कैसे आगे बढ़ाता है, कोई ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। और ये सारी बातें थी समालोचनात्मक चिंतन की। और इसके बाद एक पॉइंट रह गया था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि समालोचनात्मक चिंतन में कौन-कौन से कारक लिख लिए थे हमने। एक पॉइंट रहा था कि चिंतन के उपकरण कौन-कौन से हो सकते हैं। तो मैं आपको एक लास्ट में और पॉइंट बता देता हूँ। समालोचनात्मक में कहो चाहे सारे चिंतन में कि चिंतन किसके सहारे हम कर सकते हैं। कोई सूत्र के सहारे चिंतन किया जा सकता है, कोई फॉर्मूला लेके उसके ऊपर चिंतन किया जा सकता है किसी फॉर्मूले के बेस पे, बट ये साइंस में काम करते हैं। तो सूत्र के बेस पे चिंतन करना हो तो डेफिनेटली किस पे होगा, साइंस के बेस पे होगा। इसके अलावा प्रतिमाएं, प्रतिमाएं क्या होती है, प्रतिमा मतलब इमेज, इमेजेस। इमेजेस का क्या मतलब हुआ है, इमेजेस का मतलब ये होता है कि आपके दिमाग में किसी के प्रति कैसी छवि बैठी हुई वो इमेजेस कहलाती है, प्रतिमा कहलाती है। तो इसके बेस पे भी हम समालोचनात्मक चिंतन कर सकते हैं कि जैसे आपके दिमाग में किसी व्यक्ति के प्रति जैसी छवि बैठी हुई है, भूतकाल में जैसा आपने उसको सोचा, उसका न, उसका मूर्ति जैसे मूर्त आपने दिमाग में बैठा रखी है वो उसकी प्रतिमा होती है। तो सूत्र भी चिंतन में मदद करते हैं, प्रतिमाएं भी इसमें मदद करती है। कुछ संकेत होते हैं, सिग्नल भी एक प्रकार से मदद करते हैं, कैसे कैसे संकेत दिए जाते हैं, जैसे जैसे संकेत मिलते हैं उन संकेतों के आधार पर भी हम है वो चिंतन कर सकते हैं। प्रतिबोध, कैसा ज्ञान रखते हैं उनके संबंध में, वो भी हमारे को एक प्रकार से चिंतन को बढ़ावा देते हैं। इसके अलावा प्रत्यय, कई कारण जो है वो भी हमें चिंतन के लिए एक प्रकार से अपना ध्यान डाइवर्ट कर सकते हैं, चिंतन के प्रति अपनी सोच को डेवलप कर सकते हैं। और इसके अलावा कई पदार्थ कारक भी एक प्रकार से चिंतन को यूँ कहिए कि चिंतन के एक प्रकार से उपकरण है। तो ये कुछ तीन और तीन छः उपकरण मैंने बताए हैं। पदार्थ को अपन उद्दीपक भी कह सकते हैं, कई बार कह देते हैं। तो अब इसको मैं वापस एक बार समझा देता हूँ। तो चिंतन के उपकरण क्या क्या हो सकते हैं। तो चिंतन हालांकि ये साइकोलॉजी में है, अपन यहाँ पे पढ़ना ही नहीं चाहिए, फिर भी मैं एक आइडिया बता देता हूँ। तो सूत्र है, प्रतिमाएं हैं, संकेत है, प्रतिबोध है, प्रत्यय है, पदार्थ है, उद्दीपक है। ये ऐसे पॉइंट है कुछ जो आपको चिंतन के उपकरण के रूप में या चिंतन के लिए एक उपकरण के रूप में भूमिका निभाते हैं। तो वापस आता हूँ पॉइंट पे अपने, मैं एक पुनः समालोचनात्मक चिंतन का विकास, और इसमें हम सबसे पहले चिंतन को पढ़े थे, उसमें अर्थ देख लिया, चरण देख लिए, प्रकार देख लिए, समालोचना चिंतन की परिभाषा देख ली, इसकी विधियां देख ली, इसके सहायक कार्य देख लिए, मतलब प्रभावित करने वाले कार्य देख लिए, इसके महत्व, उद्देश्य, लाभ देख लिए, विकास कैसे हुआ ये देख लिया, और लास्ट में हमने ये भी देख लिया कि चिंतन के उपकरण कौन-कौन से होते हैं, ये भी देख लिया। तो कुल मिला के ऑलमोस्ट ये टॉपिक कवर हो गया है समालोचनात्मक चिंतन का। अच्छे से पढ़ना, नोट्स बना लेना। पुनः मैं एक एक पीपीटी को वापस एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखिए सबसे पहली पीपीटी है ये, समालोचनात्मक चिंतन का विकास कैसे हुआ, ठीक है। उसके बाद में देखिए मैं फर्स्ट पीपीटी पे ले जाता हूँ आपको। हाँ हाँ, ये था कि चिंतन की परिभाषा दे दी हमने कि चिंतन क्या होता है और इसके मुख्य मुख्य कारक कौन से होते हैं। उसके बाद में दूसरा था कि चिंतन के मुख्य मुख्य चरण कौन से होते हैं, पांचों चरण ले लिए। उसके बाद में तीसरा था चिंतन के प्रकार कौन से होते हैं, आठ प्रकार, नौ प्रकार लिखे हैं और इसमें से अपने को एक प्रकार समझना था समालोचनात्मक चिंतन। उसके बाद हमने देखा है समालोचनात्मक चिंतन किसे कहते हैं और इसके हमने ये परिभाषा देख ली थी कि यह सात आठ बिंदु जो होते हैं वहाँ समालोचनात्मक चिंतन होता है। उसके बाद हमने समालोचनात्मक सीटी की विधियाँ देख ली, जिसमें चर्चा विधि, brain storming, role playing, warm up विधि और आपके मौन खंड विधि। उसके बाद में हमने देखा इसको प्रभावित करने वाले कारक, जिसमें रुचि, प्रेरणा, तत्परता, ग्रहणशीलता, सतर्कता, जागरूकता, संवेगात्मकता वगैरह वगैरह, वस्तुनिष्ठता और लचीलापन। उसके बाद हमने देखा है कि इसकी ज़रूरत क्यों है। उसके बाद में हमने देखा है कि इसके उपकरण कौन-कौन से हैं और हमने देखा इसको और कैसे बेहतर किया जा सकता है। और लास्ट में आ जाता है ये पॉइंट वापस। इतने सारी चीज़ें थी। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट। आगे का चैप्टर कल देखेंगे, अच्छे से पढ़िए, नोट्स बनाइए और साथ में एक कोई किताब लेकर उसका उपयोग करते रहिए। धन्यवाद।